हेलो बच्चों, क्या आप मुझे अभी देख पा रहे हैं? नहीं ना, क्योंकि अभी इस कमरे में अंधेरा है। हम्म तो अब आप मुझे देख पा रहे हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि अब ये जो कमरा है ये प्रकाशमान है। बच्चों, हम जानते हैं कि कोई भी वस्तु हमें तभी दिखाई देती है जब उससे प्रकाश की किरण टकराती है और वो परावर्तित होकर हमारी आंखों पर पड़ती है, जिससे उसका प्रतिबिंब बनता है और वो वस्तु हमें दिखाई देती है। अभी आप गोलीय दर्पण में परावर्तन को सुन व समझ रहे थे। गोलीय दर्पण, जिसकी चर्चा हमने पहले भी की है, हम जानते हैं कि गोलीय दर्पण दो प्रकार के होते हैं, एक उत्तल और एक अवतल। तो मेरे पास भी देखिए यहाँ पर एक उत्तल दर्पण है और ये है अवतल दर्पण। और अब हम जो आपतित किरण और परावर्तित किरणें जो हमें सामान्यतः दिखाई नहीं देती, उसे लेजर लाइट की सहायता से देखने और समझने की कोशिश करेंगे। इसके लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ उत्तल दर्पण। और अब हम क्या करेंगे, इस कमरे में फिर से थोड़ा अंधेरा करेंगे और फिर लेजर लाइट की सहायता से आपतित किरण हम इस दर्पण पर डालेंगे और फिर देखेंगे कि परावर्तित किरण किस प्रकार गमन करती है। हमने ये उत्तल दर्पण ले लिया है और अब हम लेज़र लाइट की सहायता से ये देखिए ये प्रकाश की किरण जो है वो आपतित होती हुई दिखा सकते हैं। देखिए हमने दो समानांतर प्रकाश की किरण यहाँ पर दर्पण पर आपतित होता हुआ दिखाया है और साथ में देखिए ये स्पष्ट परावर्तित किरणें आपको दिखाई दे रही हैं जो कि अपसरित हो रही हैं, यानी कि एक दूसरे से दूर जा रही हैं। और साथ में आप ये भी देख सकते हैं, यदि आप इन दोनों परावर्तित किरणों को दर्पण की तरफ जाते हुए देखें तो ऐसा लगेगा कि मानो ये दर्पण के पीछे किसी बिंदु पर मिल जाएंगी और उसी बिंदु पर क्या होता है, उत्तल दर्पण का जो प्रतिबिंब है वो हमें प्राप्त होता है और ये आभासी प्रतिबिंब होता है। देखिए बच्चों, हमने यहाँ लिया है अवतल दर्पण और अवतल दर्पण पर अब हम प्रकाश की किरण आपतित कर रहे हैं। ये देखिए, ये जो किरण दर्पण पर आपतित हो रही है ये बिल्कुल उसी दिशा में परावर्तित हो गई, यानी कि ये दर्पण के केंद्र से परावर्तित हो रही है, तो हम इसे इसका मुख्य अक्ष कह सकते हैं। अब इस मुख्य अक्ष के समानांतर हम और कुछ किरणें जो हैं वो आपतित करते हैं दर्पण पर। ये देखिए, अरे वाह, ये परावर्तित किरणें आपको दिखाई दे रही हैं और ये परावर्तित किरणें जो हैं ये मुख्य अक्ष के एक बिंदु पर आपको अभिसरित होती भी दिखाई दे रही हैं। ये एक बिंदु पर मिल रही हैं और यही बिंदु जो है ये इस अवतल अवतल दर्पण के लिए इसका फोकस बिंदु है, जहाँ पर हमें अवतल दर्पण के लिए क्या मिलता है, उसका प्रतिबिंब। किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब जो है वो अनंत से आने वाली प्रकाश की किरणों के लिए आपको फोकस बिंदु पर मिलता है। तो देखा बच्चों आपने, कि जब हमने अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण लिया और उस पर मुख्य अक्ष के समानांतर अनंत से जब किरणें आपतित होती हैं तो परावर्तन के पश्चात किस प्रकार गमन करती हैं। जब हमने उत्तल दर्पण लिया तो जो प्रकाश की किरण थी वो परावर्तन के पश्चात अपसरित हो गई, यानी कि एक दूसरे से दूर हटती चली गई। और यदि उन किरणों को दर्पण के पीछे हम देखें तो वो मुख्य अक्ष के किसी बिंदु पर हमें मिलती हुई दिखाई देती हैं। यही बिंदु जो है वो उत्तल दर्पण का फोकस बिंदु है, जिस पर किसी वस्तु का आभासी प्रतिबिंब हमें प्राप्त होता है। अब बात करते हैं अवतल दर्पण की। जब हमने अवतल दर्पण लिया तो जो अनंत से आपतित किरण मुख्य अक्ष के समानांतर इस पर पड़ रही थी, वो परावर्तन के पश्चात आपको कैसी दिखाई दी थी? वो एक बिंदु पर, मुख्य अक्ष के किसी बिंदु पर हमें दर्पण के सामने मिलती हुई प्रतीत हो रही थी। वही बिंदु अवतल दर्पण का फोकस बिंदु है और उसी बिंदु पर हमें वस्तु का प्रतिबिंब दिखाई देता है जो कि वास्तविक होता है।
इस दर्पण से प्रतिबिंब कैसे बन रहा है, इसको समझने के लिए हम एक छोटी सी एक्टिविटी करते हैं।
कागज, अवतल दर्पण जिसकी फोकस दूरी ज्ञात हो, वी स्टैंड, मीटर स्केल। विधि, अवतल दर्पण को वी स्टैंड पर लगाएँ और उसे मीटर स्केल व मोमबत्ती को नीचे दिए चित्रानुसार जमाएँ। मोमबत्ती को दर्पण से विभिन्न दूरियों पर रखकर और कागज को आगे पीछे खिसकाकर मोमबत्ती का एक तीक्ष्ण प्रतिबिंब कागज पर प्राप्त करें। ध्यान दें कि मोमबत्ती की लौ कागज के ऊपर हो, जिससे लौ का प्रकाश दर्पण पर पड़ सके। अपने अवलोकनों को सारणी एक में भरें। उपरोक्त क्रियाकलाप से सामान्य अनुमान लगाया जा सकता है कि गोलीय दर्पण में वस्तु के द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति तथा आकार वस्तु के दर्पण के सापेक्ष अलग-अलग स्थिति पर निर्भर करता है। वस्तु की कुछ स्थितियों के लिए प्रतिबिंब की प्रकृति आभासी होती है।
बच्चों, आपके स्कूल में भी ये गोलीय दर्पण अवेलेबल होते हैं, कॉनकेव और कॉन्वेक्स दोनों ही प्रकार के दर्पण आपके स्कूल में अवेलेबल हैं। तो आ, आप जब भी लैब में जाने का मौका मिले तो अपने टीचर से बोलिए कि आपको इन दोनों प्रकार के दर्पणों को दिखाएं। समतल दर्पण को तो आप रोज़ अपने घर में देखते हैं। जब आप इन दर्पणों को देखेंगे तो सबसे पहले आप उसे अपने हाथ में लीजिए, उस दर्पण को अपने पास लाइए और अपने से दूर ले जाइए। तो आप देखेंगे कि प्रतिबिंब एक सा नहीं है, इसमें परिवर्तन हो रहा है और ये परिवर्तन इन नियमों के आधार पर ही हो रहा है। तो आइए हम एक एक करके इस अवतल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब की संरचना को समझते हैं। मान लीजिए ये अवतल दर्पण है और बहुत दूर पर मान लीजिए अनंत पे ही एक वस्तु रखी गई है, वस्तु अनंत पे रखी गई होगी तो उनकी किरणें समांतर ही होती हैं। हमने बच्चों यहाँ पर किरणों को मुख्य अक्ष के समांतर बनाया है। जब वस्तु अनंत पर होती है उनसे आने वाली किरणें समांतर रेखाओं के रूप में दर्शाई जाती हैं। तो यहाँ पर भी हमने वस्तु को अनंत पे लिया है और इनसे आने वाली किरणें एक दूसरे के समांतर होगी और इस स्थिति में हमने उन समांतर किरणों को इस मुख्य अक्ष के भी समांतर ले लिया है। और जब ऐसी स्थिति हुई उस समय आप देखेंगे कि ये जो समांतर किरणें हैं वो इस दर्पण से टकराने के पश्चात यानी कि परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर गुजरेंगी। तो हमने यहाँ पर दो किरणें ली हैं क्योंकि प्रतिबिंब के निर्माण के लिए मिनिमम दो किरणों की आवश्यकता होती है। तो टकराने के पश्चात यानी कि परावर्तन के पश्चात ये सारी किरणें इस फोकस पर मिल रही हैं। तो इस अनंत पर रखी हुई वस्तु का प्रतिबिंब इस फोकस पर बनेगा और यह प्रतिबिंब बिंदु आकार का होगा। वस्तु कितना भी बड़ा हो यह प्रतिबिंब बिंदु आकार का होगा क्योंकि सारी किरणें इस फोकस बिंदु से ही होकर गुजर रही है या यूँ कहें तो उस पर ही एक दूसरे से मिल रही हैं। तो यहाँ पर वस्तु का प्रतिबिंब बिंदु आकार का होगा। बच्चों, प्रतिबिंब की स्थिति और उसका आकार दोनों ही जानना जरूरी है क्योंकि ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। या तो फिल इन the blanks में आएगा एक नंबर का, या फिर इसके आधार पर आंकिक प्रश्न भी आएँगे। तो यदि आपको इस रे डायग्राम से अंदाजा हो जाता है कि प्रतिबिंब किस स्थिति पर बन रहा है, उसका आकार क्या है, यानी कि उसकी लंबाई क्या होगी, तो उसके आधार पर आप आंकिक प्रश्न को अच्छी तरह से बना सकते हैं। बच्चों, यहाँ पर हमने प्रकाश की किरणें ली हैं, इसलिए हम लोग ये जो डायग्राम बना रहे हैं उसको रे डायग्राम बोलते हैं, यानी कि किरण आरेख, जिसमें हमने प्रकाश को एक किरणों के रूप में लिया है और इस किरणों की सहायता से हम प्रतिबिंब के निर्माण को समझने की कोशिश कर रहे हैं। अब हम दूसरी स्थिति लेते हैं। अब हम इस वस्तु को थोड़ा सा आगे ले आते हैं, यानी कि अब जो वस्तु की स्थिति है वो इस दर्पण के केंद्र और अनंत के बीच में है। यहाँ पर कहीं पर हमने वस्तु को रखा है। अब हमको दो किरणें चाहिए प्रतिबिंब के निर्माण के लिए। मान लीजिए हमने पहली किरण ली है जो इस मुख्य अक्ष के समांतर है, तो ये परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर गुजरेगी। हमने एक दूसरी किरण ली है जो इसके सेंटर से होकर गुजर रही है और जो सेंटर से होकर गुजरती है वो वापस मुड़ जाती है। तो इस बिंदु पर ये दोनों किरणें परावर्तन के पश्चात मिल रही हैं, तो इस बिंदु पर ही प्रतिबिंब का निर्माण होगा।
अब ये बिंदु कहाँ पर स्थित है कि ये जो बिंदु है वो केंद्र और फोकस के बीच में होगा। और यहाँ से हम देखें तो प्रतिबिंब का आकार वस्तु की तुलना में कम है, यानी कि प्रतिबिंब छोटा बन रहा है वस्तु की तुलना में। तो जब दूर में था तो हमने देखा कि प्रतिबिंब बिंदु आकार का बना। जैसे ही हम पास लाते जा रहे हैं वस्तु को तो प्रतिबिंब का आकार बढ़ रहा है, लेकिन अब इस स्थिति में ये बढ़ा तो है लेकिन अभी भी ये वस्तु की तुलना में छोटा ही है। अब हम वस्तु को और थोड़ा खसका देते हैं। जैसे ही हम इस वस्तु को केंद्र पर रखते हैं, यानी कि सी पर, उस कंडीशन में एक हम किरण लेते हैं जो इसके समांतर है, जो समांतर होगी वो तो इसके फोकस से गुजर जाएगी। मान लीजिए हम दूसरी किरण लेते हैं जो इसके फोकस से गुजर रही है, तो परावर्तन के पश्चात ये समांतर हो जाएगी। और ये जो दोनों किरणें जहाँ पर मिल रही है वहाँ प्रतिबिंब का निर्माण होगा और ये दोनों किरणें केंद्र के नीचे ही मिल रही हैं, तो वस्तु के प्रतिबिंब का निर्माण केंद्र पर ही होगा यदि वस्तु केंद्र पर रखी गई होगी। और इस चित्र से हम देखें कि जितना बड़ा वस्तु है उतना बड़ा ही प्रतिबिंब है। तो यहाँ पर प्रतिबिंब की स्थिति और प्रतिबिंब का आकार उतना ही होगा जितना कि वस्तु की स्थिति थी और वस्तु का आकार था। अब हम वस्तु को थोड़ा सा और आगे ले आते हैं। अब वस्तु केंद्र और फोकस के बीच में है। यहाँ से हम एक किरण ले रहे हैं जो मुख्य अक्ष के समांतर है। मुख्य अक्ष के समांतर होगी तो वो फोकस से होकर गुजर जाएगी। दूसरी एक किरण ले रहे हैं, मान लीजिए जो कि केंद्र से गुजरती, यदि हम इसको देख रहे हैं तो केंद्र से गुजरती, तो टकराने के बाद भी ये केंद्र से होकर ही गुजरेगी। ये दोनों किरणें परावर्तन के पश्चात यहाँ पर मिल रही हैं, तो इस जगह पर प्रतिबिंब का निर्माण होगा। अब हम देखें कि ये प्रतिबिंब का आकार कितना होगा। ये प्रतिबिंब का आकार वस्तु की तुलना में अधिक होगा। और जिस तरीके से बच्चों हम कंपेयर करते जाएं तो जब वस्तु दूर थी तो उसका प्रतिबिंब बिंदु आकार का था, पास लाए थोड़ा सा प्रतिबिंब का आकार बढ़ गया, केंद्र पर लाए बिल्कुल बराबर हो गया, केंद्र से आगे लाए तो वस्तु की तुलना में प्रतिबिंब का आकार उससे भी अधिक हो गया। अब हम वस्तु को और पास ले आते हैं, यानी कि अब वस्तु को हम फोकस पर ले आते हैं। जैसे हम फोकस पर लाते हैं, यहाँ से हम एक किरण लेते हैं जो कि इसके समांतर है, वो टकराने के पश्चात फोकस से गुजरेगी।
दूसरी किरण लेते हैं जो इसके केंद्र से होते हुए गुजर रही है, ऐसा प्रतीत हो रहा है, तो ये टकराने के पश्चात यानी परावर्तन के पश्चात ये वापस इसी रेखा से ही वापस लौट जाएगी। अब ये दो परावर्तित किरणें हैं, ये एक दूसरे के समांतर हैं और हम ये मान के चलते हैं कि दो समांतर किरणें एक दूसरे से अनंत पे जाकर मिलती हैं। इसका मतलब ये किरणें भी कहीं अनंत पर मिलेंगी और अनंत पे ही प्रतिबिंब का निर्माण होगा। इस प्रकार यदि वस्तु फोकस पर रखी गई हो दर्पण के, तो उसके प्रतिबिंब का निर्माण अनंत पर होता है और इस प्रतिबिंब का निर्माण भी अनंत पर ही होगा। अब हम वस्तु को आगे ले आते हैं, यानी कि अब वस्तु फोकस और ध्रुव के बीच में है। यहाँ पर हम देखें तो जो किरणें समांतर थी वो फोकस से गुजर रही हैं और जो किरण केंद्र से आती हुई प्रतीत हो रही थी वो परावर्तन के पश्चात भी केंद्र से ही वापस जा रही है। और यहाँ हम देखिए दोनों परावर्तित किरणों के बीच की दूरी लगातार बढ़ती जा रही है, तो ये दोनों किरणें आपस में कभी भी नहीं मिलेंगी। इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पर प्रतिबिंब का निर्माण नहीं होगा। यदि हम इन दोनों किरणों को देखें तो ये इस बिंदु से आती हुई प्रतीत हो रही है। यदि इन दोनों किरणों को हम पीछे की ओर खींचते हैं तो ये इस बिंदु पर कहीं मिलती है और ऐसा प्रतीत होता है कि दोनों किरणें इसी बिंदु से आ रही हैं। तो यहाँ पर प्रतिबिंब का निर्माण होगा और हम देख रहे हैं कि ये प्रतिबिंब का निर्माण इस दर्पण के पीछे हो रहा है और ये वास्तव में यहाँ पर किरणें आपस में नहीं मिल रही थी। हमने इमेजिन किया कि ये किरणें इस बिंदु से आती हुई प्रतीत हो रही हैं। तो इस तरीके से हम देखें कि जब इस वस्तु को फोकस और ध्रुव के बीच में लाया जाता है तो यहाँ पर प्रतिबिंब का निर्माण दर्पण के पीछे होता है। बच्चों, इससे पहले जितनी भी स्थिति हमने पढ़ी, जब हमने वस्तु को अनंत से लेकर इस फोकस बिंदु तक लेकर आए, इन सभी स्थिति में प्रतिबिंब का निर्माण इन परावर्तित किरणों के आपस में मिलने की वजह से हो रहा था। ये परावर्तित किरणें आपस में मिल रही थी, इसलिए यहाँ पर जो प्रतिबिंब बन रहा है वो प्रतिबिंब वास्तविक प्रतिबिंब होगा, क्योंकि ये परावर्तन के पश्चात किरणों के मिलने के कारण हो रहा है, इसलिए इसे हम वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। और वास्तविक प्रतिबिंब हम देखें चित्र अनुसार तो यहाँ पर सारे प्रतिबिंब उल्टे ही बन रहे हैं, तो वास्तविक प्रतिबिंब सदैव ही उल्टा बनता है। जबकि हम यहाँ देखें इस स्थिति में जब वस्तु को फोकस और ध्रुव के बीच में रखा गया था, इस स्थिति में जो परावर्तित किरण थी वापस में नहीं मिल रही थी। हम इमेजिन कर रहे थे वो किसी बिंदु से आती हुई प्रतीत हो रही है और वो दोनों बिंदु पर ही हम उन परावर्तित किरणों को मिलता हुआ इमेजिन कर रहे थे। तो यहाँ पर जो प्रतिबिंब का निर्माण होता है उसे हम आभासी प्रतिबिंब कहते हैं और आभासी प्रतिबिंब सदैव ही सीधा बनता है। इसलिए बच्चों, जब आप अवतल दर्पण में अपना प्रतिबिंब देखेंगे, उस समय जब आप दर्पण से बहुत दूर होंगे तो आप बहुत छोटे से नजर आएंगे, लेकिन जैसे जैसे आप दर्पण के पास आते जाएंगे आपका प्रतिबिंब बड़ा होते जाएगा, लेकिन ये प्रतिबिंब उल्टा बनेगा। लेकिन जैसे ही आप दर्पण के बहुत पास आ जाते हैं आपको अपना सीधा प्रतिबिंब दिखाई देने लगता है, क्योंकि इस स्थिति में आप ध्रुव और फोकस के बीच में रहते हैं, इसलिए उस समय आभासी प्रतिबिंब बनेगा और वो प्रतिबिंब सीधा बनेगा। अब बच्चों, हम उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब की रचना देखते हैं। हम जानते हैं बच्चों कि उत्तल दर्पण परावर्तन के पश्चात किरणों को फैला देता है और जब ये किरणें फैल जाएंगी तो ये आपस में कभी भी नहीं मिलेंगी। बस हम इन परावर्तित किरणों को मिलता हुआ इमेजिन कर सकते हैं और इसीलिए जब हम उत्तल दर्पण की बात करें तो इसका प्रतिबिंब हमेशा आभासी होता है, चाहे किसी भी स्थिति में आप रखें। मान लीजिए हमने इस दर्पण के सामने एक वस्तु रखी है, इस वस्तु से जो किरणें आ रही हैं, मान लीजिए वो मुख्य अक्ष के समांतर है, यदि वस्तु अनंत पे रखी गई होगी। अब जैसे ही इस दर्पण से टकराएंगी परावर्तन के पश्चात ये किरणें फैल जाएंगी और ये परावर्तन के नियम का पालन करेंगी। साथ साथ हमने ये भी जाना कि जो किरणें मुख्य अक्ष के समांतर होती है वो फोकस से आती हुई प्रतीत होती है। तो इस, अ, अनंत पे रखी हुई वस्तु का प्रतिबिंब इस दर्पण के फोकस पर ही बनेगा, पर ये प्रतिबिंब आभासी होगा और ये प्रतिबिंब बिंदु आकार का होगा। और जब हम कहते हैं कि आभासी प्रतिबिंब है, इसका मतलब वो सीधा प्रतिबिंब ही होगा, पर वो बिंदु आकार का है ये इसलिए सीधा या उल्टा अभी हमको समझ में नहीं आता, वो बिंदु आकार का ही दिखता है, मतलब दूर से हम देखें तो हमें समझ में नहीं आता कि वो उल्टा है कि सीधा, लेकिन वो प्रतिबिंब सीधा ही बनेगा क्योंकि ये आभासी प्रतिबिंब है। अब हम वस्तु को इस दर्पण के सामने ले आते हैं, इनमें से भी जो किरणें आएंगी, मान लीजिए एक समांतर किरण हम ले रहे हैं तो टकराने के पश्चात वो ऊपर की ओर चली जा रही है, फैल जा रही है। मान लीजिए दूसरी किरण ले रहे हैं, ये भी इस दर्पण से टकराने के पश्चात परावर्तित हो जाएगी, ये दोनों ही किरणें फैल जाएंगी और ये आपस में कभी भी नहीं मिलेंगी। लेकिन जब इन किरणों को हम पीछे की ओर लेते हैं तो ये दोनों यहाँ पर एक दूसरे को मिलती हैं और इसी जगह पर प्रतिबिंब का निर्माण होता है और ये प्रतिबिंब आभासी प्रतिबिंब होगा और ये सीधा होगा। और इस चित्र से हम देख सकते हैं कि इस प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार से छोटा है। तो इस प्रकार बच्चों, हमने यहाँ पर दोनों ही दर्पण के लिए प्रतिबिंब निर्माण को समझा। हमने देखा कि अलग-अलग स्थिति में किस प्रकार प्रतिबिंब का निर्माण होता है। मान लीजिए आपके पास तीन दर्पण हैं और आपको उनकी पहचान करने को कहा जाए तो आप किस प्रकार पहचानेंगे? सिंपल है, पहले तो छूकर ही पहचानेंगे। यदि हम छूते हैं और दर्पण सभी जगहों पर एक बराबर लगता है तो हम कहेंगे वो समतल दर्पण है। और यदि हम छूते हैं और बीच पर वो उभरा हुआ लगता है और किनारों पर धंसा हुआ लगता है तो हम कहेंगे वो उत्तल दर्पण है। लेकिन अगर हम छूते हैं और उसकी चमकदार सतह धंसी हुई लगती है, साइड साइड उभरी हुई यानी कि ऊंची लगती है, बीच में धंसी हुई लगती है, तो वो अवतल दर्पण है। इस प्रकार हम छूकर दर्पण की पहचान कर सकते हैं। लेकिन आपको छूने को मना कर दिया जाए और तीनों दर्पणों को दीवार पे टांग दिया जाए और उसके बाद बोला जाए कि इन दर्पणों की पहचान कीजिए, तो आप किस तरह से पहचान करेंगे? इनके प्रतिबिंब से। मान लीजिए आप तीनों दर्पण के सामने खड़े हैं और उसमें से एक दर्पण में आपका प्रतिबिंब आपको उल्टा दिखाई दे रहा है, तो वो दर्पण जिसमें आपका प्रतिबिंब उल्टा दिखाई दे रहा है वो तो अवतल दर्पण है, क्योंकि अवतल दर्पण में ही वास्तविक प्रतिबिंब का निर्माण बन होता है और ये प्रतिबिंब उल्टा होता है। लेकिन यदि आप दर्पण के सामने खड़े हैं और तीनों दर्पणों में आपका प्रतिबिंब आपको सीधा नजर आ रहा है और उस समय पहचानने को बोला जा रहा है कि ये कौन-कौन से दर्पण हैं, उस समय थोड़ा पहचानना आपके लिए मुश्किल होगा। पर आप प्रतिबिंब का निर्माण हम जब समझ चुके हैं तो अब शायद आपके लिए इतना मुश्किल नहीं होना चाहिए। हम जानते हैं कि समतल दर्पण में हमारा आभासी प्रतिबिंब बनता है, यानी कि सीधा बनेगा, और वो उतना ही बड़ा होगा जितना कि वस्तु होगी। यानी कि एक दर्पण में हम देखेंगे तो हमारे बराबर ही प्रतिबिंब बन रहा होगा, वो सीधा, तो वो दर्पण समतल दर्पण है। लेकिन अब बचे दो दर्पण, जिसमें दोनों में आपको अपना सीधा प्रतिबिंब ही दिख रहा होगा। लेकिन दोनों दर्पणों को ध्यान से देखेंगे तो एक में प्रतिबिंब बड़ा बन रहा होगा आपकी तुलना में और एक में प्रतिबिंब छोटा बन रहा होगा आपके आकार की तुलना में। तो जिसमें प्रतिबिंब बड़ा हो रहा है, बड़ा प्रतिबिंब का निर्माण हो रहा है, वो अवतल दर्पण है। क्योंकि हमने देखा था कि जब अवतल दर्पण में फोकस और ध्रुव के बीच में वस्तु को रखा जाता है, उस कंडीशन में आभासी प्रतिबिंब बनता है और ये आभासी प्रतिबिंब सीधा होता है और वस्तु से बड़ा होता है। तो जिस दर्पण में आप बड़े दिख रहे हैं वो अवतल दर्पण है।
और हमने जाना कि उत्तल दर्पण में वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है, लेकिन यह वस्तु की तुलना में छोटा होता है, इसलिए जिस दर्पण में आपका आकार छोटा दिख रहा होगा वो उत्तल दर्पण होगा। तो इस प्रकार आप दर्पण में बिना छुए अपना प्रतिबिंब देखकर ही तीनों दर्पणों को दूर से पहचान सकते हैं।